तो चलो बच्चों, आज हम पुनः सामाजिक विज्ञान कक्षा सात का अध्ययन करने जा रहे हैं। जो है हमारे सामाजिक विज्ञान का कौन सा भाग है? ये भाग तीन है, जो है सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन। भाग दो। सामाजिक विज्ञान के तीन भाग है, उसके अंतर्गत यह हमारा तीसरा भाग है। लेकिन यहाँ पर सामाजिक और राजनीतिक जीवन का भाग दो है, तो इसके बारे में मैंने आपको पहले समझा ही दिया। अब आज जो हम पढ़ेंगे, जो हमारा अध्याय नंबर आठ चल रहा है, जो हमारा अध्याय नंबर आठ कौन सा है? बाज़ार में एक कमीज। उसके अंतर्गत हमने इसके भाग एक के अंतर्गत क्या क्या पढ़ा था, एक बार पुनः आपको याद दिला देता हूँ कि उसके अंतर्गत हमने कुरनूल में जो एक किसान है, जो स्वप्ना की कहानी के माध्यम से हमने उसको समझा। उसके बाद में जो दादन व्यवस्था में किस प्रकार से है ना, जो बुनकर कपड़ा तैयार करके लाते हैं, इसके माध्यम से हमने जो इसका भाग एक है उसमें अध्ययन किया। आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं इसी अध्याय आठ के भाग दो के अंतर्गत वो क्या पढ़ेंगे कि कारखाना व निर्यात, कि किस प्रकार से जब वहाँ से बुनकरों द्वारा तैयार माल व्यापारियों के पास आ जाता है, व्यापारी उसको कहाँ भेज देते हैं? कारखानों में। फिर कारखानों में विभिन्न प्रकार के जो कपड़े हैं वो तैयार किए जाते हैं, फिर उनका किस प्रकार से निर्यात किया जाता है, किस प्रकार से लाभ प्राप्त किया जाता है, इसी के बारे में यह हमारा चैप्टर है, भाग दो है। तो चलो शुरू करते हैं जो हमारे अध्याय आठ है उसका भाग दो। अब है दिल्ली के निकट वस्त्र निर्यात करने का एक कारखाना। अब जब हम इसकी शुरुआत कर रहे हैं, इसको समझने का प्रयास कर रहे हैं, तो यहाँ पर दिल्ली के जो एक कारखाना है वस्त्र निर्माण निर्माण करने का, उसके उदाहरण के माध्यम से हम इसको समझते हैं। जैसे कि आपको कारखाने का एक चित्र दिया गया है, यहाँ पर वो जो कपड़ा तैयार कपड़ा आता है उसके विभिन्न प्रकार के है ना, जो इस प्रकार से तैयार किया जाता है उन कपड़ों को अलग अलग आकार के कपड़े तैयार किए जाते हैं इन कारखानों में, फिर किस प्रकार से इनका निर्यात किया जाता है। इरोड का व्यापारी बुनकरों द्वारा निर्मित कपड़ा दिल्ली के पास बने बनाए वस्त्र निर्यात करने वाले कारखाने को भेजता है। अब देखो, हमने उस पूरे प्रोसेस के बारे में जानते हैं कि किस प्रकार से रुई मंडी में आए, व्यापारी उसको जिनिंग मिल को बेचा, जिनिंग मिल वालों ने व्यापारी को बेचा, व्यापारी ने किसको बेचा, बुनकरों को बेचा, बुनकरों ने वापस व्यापारी को बेचा, और व्यापारी अब कहाँ बेच रहा है वापस? वस्त्र जो निर्यात करते हैं ना, वो कारखाने जो तैयार करते हैं वस्त्र, उनको बेचता है यहाँ पर। तो वहाँ पर जो इरोड के बाज़ार में जो वहाँ पर आसपास के लोग जो तैयार कपड़ा व्यापारी को बेचते हैं, वो व्यापारी कहाँ भेज रहा है? इन दिल्ली के कारखानों में वो कपड़ा, तैयार कपड़ा भेज रहा है। वस्त्र निर्यात करने वाली फैक्ट्री इस कपड़े से कमीजें बनवाती है। अब देखो, पाठ का नाम ही हमारा क्या है, बाजार में एक कमीज। तो कमीज के उदाहरण से ही हम इसको समझ पा रहे हैं कि जब वस्त्र निर्यात करने वाली जो फैक्ट्री है, इस कपड़ों से जो कि बुनकरों द्वारा भेजा गया था व्यापारी के माध्यम से, उससे क्या तैयार करती हैं, कमीजें तैयार करती हैं।
ये कमीज़ें विदेशी खरीदारों को निर्यात की जाती है। अब जब ये कमीज़ें तैयार हो जाती है तो बड़े पैमाने पर देश विदेश में इनको भेज दिया जाता है, निर्यात कर दिया जाता है। कमीज़ों को विदेशी ग्राहकों में अमेरिका, यूरोप के ऐसे व्यवसायी भी हैं जो स्टोर्स की श्रृंखला चलाते हैं। अब जब ये निर्यात ऐसे ऐसे बड़े बड़े देशों में किया जाता है, विकसित देशों में किया जाता है और इनकी एक श्रृंखला भी होती है, जैसे अमेरिका और यूरोप के ऐसे व्यवसायी, और इन व्यवसायों की एक श्रृंखला भी होती है, इनको ये कपड़े, तैयार कपड़े, कमीज़ें बेच दी जाती है। वे माल अपनी शर्तों पर खरीदते हैं और न्यूनतम मूल्य प्रदान करते हैं, इसलिए निर्यातक इन शक्तिशाली ग्राहकों द्वारा। अब यहाँ पर क्या दे रखा है कि जब ये अमेरिका और यूरोप के जो व्यापारी हैं, जो यहाँ से कपड़ा खरीद के ले जाते हैं दिल्ली के कारखाने से, तब ये अपनी शर्तों के अनुसार ये कपड़ा खरीदते हैं। अब उनकी शर्तों के अनुसार ये व्यापारी कपड़े तैयार करवाते हैं कारखानों में। तब यहाँ पर क्या होते हैं कि जो ये निर्यातक होते हैं, जो कारखानों में कपड़ा तैयार करवाते हैं, ये इन शक्तिशाली जो ग्राहक होते हैं अमेरिका और यूरोप के, इनके शर्तों के अनुसार है ना, जो ये सब चीज़ें निश्चित कर देते हैं। अब वो कौन-कौन सी चीज़ें निश्चित कर देते हैं, उनको किस प्रकार से तैयार किया जाता है, इसके बारे में हम पढ़ते हैं। अब वो जो उनके द्वारा जो शर्तें होते हैं उनको पूरा करने का प्रयास करते हैं वो निर्यातक, जो अमेरिका और यूरोप के जो व्यवसायी हैं, विभिन्न शर्तों के माध्यम से इन कारखानों में कपड़ा या कमीज़ें तैयार करवाते हैं, उन शर्तों के अधीन ये है ना कारखानों के मालिक या निर्यातक कपड़ा तैयार करवाते हैं। इस प्रकार ग्राहकों के दबाव के कारण निर्यातक कारखाने अन्य खर्चों में कटौती करते हैं। अब विभिन्न प्रकार के उनकी शर्तें हो सकती है, या मान लो बहुत ही कम लाभ उनको भी निर्यातकों को मिलता होगा। अब जब उनको कम लाभ मिलता है तो वो अन्य खर्चों में क्या कर देते हैं, कटौती करते हैं, ताकि उनको अधिक से अधिक लाभ हो। किनको? निर्यातकों को। जैसे न्यूनतम मजदूरी दी जाती है और अधिकतम काम लिया जाता है। अब जहाँ पर कारखानों में जो विभिन्न लोग काम करते हैं, कमीज़ें तैयार करते हैं, उनसे है ना जो अधिकतम काम लिया जाता है, लेकिन न्यूनतम मूल्य दिया जाता है, न्यूनतम मजदूरी दी जाती है। इस तरह से अपना लाभ बढ़ाते हैं और विदेशी ग्राहकों को भी सस्ते दामों पर वस्त्र देते हैं। इस तरह से यहाँ पर पूरी तरह शोषण हमारे को किसको देखने को मिला, जो वो मजदूर होते हैं, जो कमीज़ें तैयार करते हैं, उनको तो बहुत ही कम लाभ होता है। लाभ यहाँ किसको होता है, निर्यातक को या फिर उन जो विदेशी जो व्यवसायी हैं, ग्राहक है, उनको होता है, क्योंकि वो अपनी शर्तों के अनुसार ही क्या करवाते हैं, कपड़ा तैयार करवाते हैं। इम्पैक्स गारमेंट फैक्ट्री में सत्तर कामगार है। अब जो हम दिल्ली का उदाहरण ले रहे हैं, जिस कारखाने का, वो एक गारमेंट फैक्ट्री है, कपड़े की जो तैयार करवाते हैं ना, कमीज़ें तैयार करवाते हैं, वो एक गारमेंट फैक्ट्री है। वहाँ पर सत्तर कामगार है, सत्तर मजदूर है जो कमीज़ें तैयार करते हैं।
उनमें अधिकांश महिलाएं हैं और इनमें से भी अधिकतर को अस्थायी रूप से काम पर लगाया जाता है। अब उनमें से भी ज़्यादातर महिलाएं, महिलाओं को काम पर रखा जाता है और वो भी अस्थायी रूप से। जैसा कि आप है ना जो विदेशी जो बाज़ार हैं, जैसे यहाँ पर संयुक्त राज्य अमेरिका के एक बाज़ार का चित्र दिया गया है जहाँ पर जो ये निर्यातक कपड़ा बेचते हैं। अब पुनः इस पर आते हैं हम कि जो अस्थायी रूप से काम देते हैं महिलाओं को, उनसे क्या-क्या काम करवाया जाता है और उन्हें मजदूरी किस प्रकार से दी जाती है, इसको भी हम समझते हैं कि कामगारों की मजदूरी उनके कौशल के अनुसार तय की जाती है। वहाँ पर उन काम कारखानों में क्या होता है, जब उनको जो मजदूरी दी जाती है ना, वो भी उनके कौशल के अनुसार ही मजदूरी अलग-अलग प्रकार से तय की जाती है। काम करने वालों में अधिकतर वेतन जो अधिक ज़्यादातर जो वेतन वहाँ उन कारखानों में दिया जाता है ना, का उन्हीं काम करने वालों में से सबसे ज़्यादा वेतन किसको मिलता है, दर्जी को मिलता है। वो कितना होता है, तीन हज़ार रुपये प्रति माह। और स्त्रियों को वहाँ सहायक के रूप में ही रखा जाता है। तो स्त्रियों से क्या-क्या काम करवाते हैं वो, जैसे धागे काटना, बटन टाँकना, स्त्री करना, पैकिंग, ये सब कामों के लिए वहाँ पर स्त्रियों को रखा जाता है क्योंकि उनको कम मूल्य दिया जाता है और ज़्यादा काम में लिया जाता है। इन कामों के लिए न्यूनतम मजदूरी दी जाती है। अब हमने यहाँ पहले ही देख लिया कि भाई इसके कामों के लिए, इन सब कामों के लिए जो सहायक के रूप में जो महिलाएं काम करती है उनके लिए उनको बहुत ही कम मजदूरी दी जाती है। तो जैसे सहायक के रूप में देखो ये विभिन्न महिलाएं और बच्चे हैं ना जो यहाँ पर काम कर रहे हैं। एक गारमेंट फैक्ट्री का एक चित्र है जिसमें धागे काटना है ना, तो ये यहाँ पर धागा ही काटा जा रहा है। तो इस प्रकार से उनको कम मजदूरी के आधार पर अस्थायी रूप से रखते हैं इन गारमेंट फैक्ट्री में। अब देखो मजदूरी का जो प्रकार है इस सारणी के माध्यम से भी समझाया गया है। उस कारखाने में जो इम्पेक्स गारमेंट फैक्ट्री है ना, सत्तर कामगार है वहाँ पर, वहाँ पर कौन-कौन से कामगार को कितना कितना रुपए किस किस काम के लिए दिया जा रहा है, ये इस सारणी में बताया है कि जैसे यहाँ तो है मजदूरी का प्रकार और यहाँ पर है मजदूरी रुपए में कि भाई मजदूरी कौन-कौन सी प्रकार की है, रुपए किस प्रकार से। जैसे दर्जी को तीन हज़ार रुपये प्रति माह मिलता है, इस्त्री करने वाले को या प्रेस करने वाले को डेढ़ रुपये प्रति पीस, कि एक पीस के डेढ़ रुपये मिलता है। जांच करने वाले को दो हज़ार रुपये प्रति माह और धागे काटना और बटन लगाने वाले को पंद्रह सौ रुपये प्रति माह वहाँ उस Impex garment, Impex garment factory में दिया जाता है। वहाँ की ये सूची है विभिन्न कामगारों की जो उनको मूल्य दिया जाता है। तो हम इस सारणी के माध्यम से आकलन कर सकते हैं कि उनको कितना कम मूल्य दिया जा रहा है। विदेशों में खरीदार वस्त्र निर्यात करने वालों से क्या-क्या अपेक्षाएं रखते हैं, वस्त्र निर्यातक इन शर्तों को क्यों स्वीकार कर लेते हैं। जो विदेशों में के जो खरीदार हैं, हमने यहाँ पढ़ा था अमेरिका, यूरोप के खरीदार, वो है ना जो, जो निर्यातक होते हैं ना, उनसे क्या-क्या अपेक्षाएं रखते हैं कि वो है ना अच्छा कपड़ा देंगे और कम पैसों में देंगे, ये वो अपेक्षाएं रखते हैं।
वस्त्र निर्यातक इन शर्तों को स्वीकार क्यों कर लेते हैं? क्यों कर लेते हैं? क्योंकि उनको स्थानीय जो हमारे देश के जो व्यापारी है ना, जो उन, उनसे ज़्यादा उनसे लाभ होता है विदेशी ग्राहकों से, इसलिए वो उनकी शर्तें स्वीकार कर लेते हैं। वस्त्र निर्यातक विदेशी खरीदारों की किस प्रकार की शर्तों को पूरा करते हैं कि हमने देखा कि किस प्रकार की शर्तों को पूरा करते हैं कि कम मूल्य में वो कपड़ा या तैयार कमीज़ उपलब्ध करवाते हैं और अच्छे कमीज़ उपलब्ध करवाते हैं। इम्पेक्स गारमेंट फैक्ट्री में अधिक संख्या में महिलाओं को काम पर क्यों रखा जाता है? क्योंकि महिलाएं है ना बहुत ज़्यादा काम भी करती है और उसका कम मूल्य भी महिलाओं को दिया जाता है, इसलिए उनको इस गारमेंट फैक्ट्री में रखा जाता है। मंत्री को संबोधित करते हुए संबोधित करते हुए एक पत्र लिखिए। आपके विचार से मजदूरों के लिए जो उचित भुगतान है उसकी मांग कीजिए। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो मंत्री है उसको संबोधित करते हुए हम एक पत्र लिखेंगे। उस पत्र में क्या लिखेंगे कि किस प्रकार से जो मजदूरों के साथ मजदूरी के आधार पर भेदभाव किया जा रहा है, उनको कम क्या दी जा रही है, मजदूरी दी जा रही है। तो उसके संदर्भ में हम मंत्री को पत्र लिखेंगे, जैसे कपड़ा मंत्रालय के जो मंत्री है कि हमारे को ना जो उचित मूल्य दिलवाने की कृपा करे। तो इसके आधार पर हम पत्र लिखेंगे, या आप भी है ना जो प्रेरित कर सकते हो जो मजदूर हैं उनको भी पत्र लिखवाने के लिए। तो चलो आगे हम देखते हैं। ये कमीज का एक चित्र दिया गया है। यहाँ पर क्या दिया गया है, कमीज का एक चित्र दिया गया है। इस चित्र में क्या है कि जो यहाँ पर जो एक कमीज का जो चित्र किया दिया गया है उसमें व्यापारी को कितना मुनाफा होता है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं, चर्चा करने वाले हैं। और जो आगे है ना, जो इसी प्रकार के चित्रों के माध्यम से ही विभिन्न प्रकार के उदाहरणों को आपको और स्पष्ट कराया जाएगा। अब इसमें क्या है कि व्यापारी को जो कितना मुनाफा हुआ और उसको खर्च कितना उठाना पड़ा, इस कमीज़ के आधार पर हम इसको समझ सकते हैं, पूरे अच्छी तरीके से समझ सकते हैं कि यहाँ पर हम देखते हैं कि जो कमीज़ का जो लागत मूल्य है वो कितना है, छः सौ रुपये। यहाँ पे लागत मूल्य कितना है इस कमीज़ के आधार पर हम समझ सकते हैं। अब लागत मूल्य में क्या-क्या शामिल है, जैसे विज्ञापन, विज्ञापन के कितने हैं तीन सौ, और यहाँ पर भंडारण के कितने हैं सौ रुपये, कितने हैं सौ, और क्रय मूल्य उसने खरीदा कितना था कच्चा माल, यहाँ पर खरीदा कितना कच्चा माल कितने रुपए में खरीदा, दो सौ रुपये में, कितना खरीदा दो सौ रुपये में। तो टोटल लागत मूल्य छः सौ रुपये, इस तरह से ये छः सौ रुपये हो जाता है। टोटल लागत मूल्य इस कमीज़ का कितना हो गया, छः सौ रुपये इस कमीज़ का लागत मूल्य हो गया। अब लाभ कमा रहा है छः सौ रुपये, तो इसको बेचेगा कितने में भाई, छः सौ रुपये लाभ प्राप्त करने के लिए उसको कितने में बेचेगा, छः सौ इसमें जोड़ देंगे तो मतलब बारह सौ रुपये में जब वो इस कमीज़ को बेचेगा ना, तब उसको छः सौ रुपये का यहाँ पर लाभ होगा। इस कमीज़ के उदाहरण से हम इन, हमने इसको समझा। तो इसी के अंतर्गत हम और उदाहरणों से हम स्पष्ट करेंगे।
कि मान लो हम जब इसी कमीज को, है ना, जो इसी कमीज के आधार पर हम उदाहरण लेते हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका में कोई व्यापारी कमीज बेचता है तो वहाँ का जो व्यापारी है संयुक्त राज्य अमेरिका का, वो किस प्रकार से लाभ कमाएगा। मान लो उसने जो कमीज खरीदी, कितने में खरीदी, उस कच्चा माल तीन सौ रुपये में व्यापारी से खरीदी, तीन सौ रुपये में। इस पहले हमने चित्र के अनुसार हमने समझ लिया, अब हम यहाँ उदाहरण संयुक्त राज्य अमेरिका का ले रहे हैं। अब उसने विज्ञापन पर कितना खर्च किया, चार सौ रुपये प्रति कमीज, और साथ में भंडारण पर कितना खर्चा किया, दो सौ रुपये प्रति कमीज, और कुल लागत प्रति कमीज कितनी हुई यहाँ पर, नौ सौ रुपये प्रति कमीज कुल लागत यहाँ पर हुई। अब यहाँ पर जो कमीज पर जो बेचने का लाभ हुआ वो कितना है, संयुक्त राज्य अमेरिका में कोई व्यापारी वो जो दुकानदार बेचेगा वो लाभ कितना हो रहा है, नौ सौ रुपये, और लागत मूल्य यहाँ पर इन तीनों का कितना हुआ, नौ सौ, लागत मूल्य कितना आया, नौ सौ। तो अब वो जब कमीज बेचेगा नौ सौ लाभ प्राप्त करने के लिए तो कितने रुपए में बेचेगा, अट्ठारह सौ रुपये में जब वो कमीज बेचेगा तब उसको नौ सौ रुपये का लाभ होगा। तो ये दूसरे उदाहरण से हमने और स्पष्ट रूप से समझ लिया। आगे हम इसको और है ना रिक्त स्थानों के माध्यम से भी हम इसी के अंतर्गत हम भरने जा रहे हैं। अब संयुक्त राज्य अमेरिका में यह कमीज है, तो इसका हमने है ना जो पहले डिटेल में हम समझ लिए कि किस प्रकार से उसका लागत मूल्य होता है, भंडारण और विज्ञापन खर्च और कच्चा माल खरीदने का जो क्रय मूल्य है उसके आधार पर, और फिर लाभ के आधार पर उसका विक्रय मूल्य कितना होगा। अब यहाँ पर जब संयुक्त राज्य अमेरिका में डॉलर में पैसा, मतलब डॉलर में वहाँ रुपए आंका जाता है, तो वहाँ पर वो कमीज़ कितने डॉलर में बेची जाएगी, छब्बीस डॉलर में, जो कि अट्ठारह सौ रुपये के बराबर होती है। अट्ठारह सौ रुपये में वहाँ पर वो कमीज़ बेची जा रही है। इसके हमने पिछली वाली स्लाइड में समझ लिया कि किस प्रकार से वो अट्ठारह सौ रुपये में बेची गई, उसमें क्या-क्या शामिल था। कमीज़ का तो यहाँ पर आपको चित्र दिया गया है समझाने के लिए, लेकिन जो ये आंकड़े हैं इससे संबंधित नहीं है संयुक्त राज्य अमेरिका वाले। इस इन आंकड़ों का तो हमने पूर्व में सबसे पहले वाली स्लाइड में अध्ययन कर लिया था। अब नेक्स्ट देखते हैं तो चित्र के जो ये चित्र है इसके अनुसार ही हम संयुक्त राज्य का राज्य में जो कमीज़ बेची जाती है उसके उदाहरण के आधार पर हम आगे कुछ रिक्त स्थानों की पूर्ति करेंगे। वो रिक्त स्थानों की पूर्ति क्या है कि कमीजों का जो एक व्यवसायी है, है ना, व्यवसायी दिल्ली के वस्त्र निर्यातक ने उस व्यवसायी को बेचा, बेचा तो उसने कितने रुपए में खरीदी, उसने उसने तीन सौ रुपये में खरीदी। उसका क्रय मूल्य कितना हुआ, तीन सौ रुपये। और उसने है ना जो संचार के साधनों पर कितना खर्च किया, चार सौ रुपये। कितना खर्च किया। इसके बाद में उसने स्टोर में रखने, प्रदर्शन करने, भंडारण आदि में कितना खर्च किया, दो सौ रुपये खर्च उसने और कर दिए। अब उसका लागत मूल्य कितना आया टोटल, उसका नौ सौ रुपये लागत मूल्य आया। और बेच कितने में रहा है, अट्ठारह सौ रुपये में। जब वो अट्ठारह सौ रुपये में बेच रहा है तो वहाँ हमने पहले लाभ की गणना कर ली थी, तो लाभ कितना हो रहा है, नौ सौ रुपये वहाँ उसको लाभ हो रहा है। कितने रुपये लाभ हो रहा है, नौ सौ रुपये।
वह जितनी अधिक संख्या में कमीजें बेचेगा उतना ही अधिक उसको लाभ होगा। ये तो एक कमीज का मूल्य हमने देखा, एक कमीज पर लागत मूल्य और एक कमीज का ही हमने क्या निकाला था, लाभ निकाला। लेकिन जितनी ज़्यादा कमीजें बेचेगा उतना ही उसको क्या होगा, लाभ होगा। तो हमने कमीज के विभिन्न लागत मूल्य और लाभ के आधार पर इसका विभिन्न उदाहरणों के माध्यम से समझ लिया। तो चलो नेक्स्ट और देखते हैं वस्त्र निर्यातक। अब जो वस्त्र निर्यातक से तीन सौ रुपये में किसने खरीदा था, उस जो संयुक्त राज्य अमेरिका के व्यापारी ने खरीदा था, दुकानदार ने खरीदा था। अब ये ये वस्त्र निर्यातक भी इन तीन सौ रुपये में है ना किस प्रकार से लाभ कमाता है, तीन सौ रुपये में इसमें क्या क्या शामिल है। अब देखो वस्त्र निर्यातक ने सौ रुपये में तो कच्चा माल खरीदा, कपड़े का कच्चा माल खरीदा, पच्चीस रुपये उसने कामगारों को दिए मजदूरी के, पच्चीस रुपये उसने का कार्यालय का खर्चा आया चलाने का। तो इस प्रकार से हम इसके लाभ की गणना को और स्पष्ट रूप से समझते हैं कि जो वस्त्र निर्यातक है उसको कितना लाभ हुआ। तो चलो इसको देखते हैं हम। अब यहाँ पर कच्चे माल का कितना भुगतान किया, सौ रुपये, और जो कामगारों को मजदूरी दी पच्चीस रुपये प्रति कमीज, कार्यालय पर खर्चा कितना आया पच्चीस रुपये, और कुल लागत कितनी आई सौ प्लस पच्चीस प्लस पच्चीस डेढ़ सौ रुपये। जबकि उसने उस संयुक्त राज्य अमेरिका के दुकानदार को बेचा कितने में था, तीन सौ रुपये में। तो यहाँ पर लाभ कितना हो रहा है, तीन सौ में से डेढ़ सौ अपन ने घटाए तो डेढ़ सौ रुपये प्रति कमीज का उस वस्त्र निर्यातक को क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है। तो इस तरह से हमने देखा कि संयुक्त राज्य अमेरिका में नौ सौ रुपये लागत मूल्य का अट्ठारह सौ रुपये कमाए। यहाँ पर वस्त्र निर्यातक ने भी डेढ़ डेढ़ सौ रुपये का जो लागत मूल्य आया उसका डेढ़ सौ लाभ प्राप्त करके उसने तीन सौ रुपये में उसको बेचा। तो दोनों को डबल लाभ हुआ ना। लेकिन यहाँ पर जो मजदूर है, जो सहायक के रूप में जो महिला काम करती है, उनको कितनी कम मजदूरी दी जाती है। अब आप अपने जो ये इस बिंदुओं पर, जो विभिन्न बिंदुओं पर हमने चर्चा की, उन्हीं के आधार पर ये प्रश्न दिए गए हैं, उनको हम पढ़ते हैं और उनका आपको आंसर भी नोट करना है। गारमेंट फैक्ट्री के मजदूर, गारमेंट के निर्यातक, है ना, और विदेशी बाज़ार के व्यापारी ने प्रत्येक बाज़ार के व्यवसायी ने प्रत्येक कमीज पर कितना पैसा कमाया, तुलना करके पता करेंगे कि जो गारमेंट फैक्ट्री के जो मजदूर है और जो गारमेंट के निर्यातक है और विदेशी बाज़ार के जो व्यापारी है, उन्होंने कितना कितना रुपए उस कमीज से कमाया, तो इसकी तुलना करनी है आपको। हमने समझ लिया उसको विभिन्न उदाहरणों के माध्यम से। व्यवसायी बाजार में ऊंचा मुनाफा कमा पाते हैं, इसका क्या कारण है? क्योंकि वो अपनी शर्तों के अनुसार कपड़ा खरीदते हैं और कपड़ा तैयार करवाते हैं, इसलिए वो ज़्यादा मुनाफा कमाते हैं। आपने विज्ञापन वाला अध्याय पढ़ा है, चर्चा कीजिए कि व्यवसायी प्रत्येक कमीज पर विज्ञापन के लिए तीन सौ रुपये की राशि क्यों खर्च करता है। अब हमने संचार के माध्यमों के अंतर्गत विज्ञापनों के बारे में पढ़ा कि किस प्रकार से है ना जो न्यूज़ चैनल, टीवी के कार्यक्रम या समाचार पत्रों में विभिन्न विज्ञापन दिए जाते हैं और उनसे प्रेरित होकर उपभोक्ता बाजार में वस्तु खरीदता है, तो इसीलिए है ना जो ये विज्ञापन दिए जाते हैं।
विभिन्न वस्तुओं के विज्ञापन दिए जाते हैं ताकि है ना ज़्यादा से ज़्यादा उपभोक्ता प्रेरित होकर बाज़ार से कपड़ा खरीदे। तो हम इन प्रश्नों के माध्यम से भी है ना और साथ में उत्तरों के माध्यम से भी हम इस भाग दो को समझ पाए। तो मुझे उम्मीद है कि ये जो भाग दो है हमारा कारखाना और निर्यात, वो आपको पूरी तरह समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट हम इसी अध्याय के भाग तीन के अंतर्गत मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।